हेलो गाईज तो आज बात करते हैं एक और कोश्चन की इस कोश्चन में कहा रहा है था स्पीड आफ एरो प्लेइन इस 320 किलोमेटर पर आवर अगर सपोस्चन करो यहाँ पर मैं मानत अएक प्लेस अ है और दूस्रा प्लेस बी है इन दोनों की बीच ए दिस्टेंस हमें फाइंड करनी है थो यहाँ पर गिवन है कि एक अरोप्लेइन है तो मालो यह आपका अबारोप्लेइन हो झाहता है भिपांड तो how far इसके स्पीड कितनी है मुझे पता है अप लोग हजर है कोई बात निया जिसके स्पीड कितनी है 320 km per hour तो एसे स्टार्ट करता है और पर फ्लाइंग गरना और B पर पहुंच आता है कितने घंटे में time कितना लिया बच्चो time लिया इसने 3 hour तो अब पूछ रहा है कि ये बताई इसका distance कितना होगा यानि A से B तक कि distance कितना होगा तो चलो बच्चो उसका solution करते हैं तो solution में पहले जो given हम उसे लिख लेते हैं तो पहले हम लिख लेंगे speed of aeroplane क्या given है बच्चो speed of an aeroplane aeroplane की speed कितनी है यह है आपका 320 km per hour ठीक है बच्चो और क्या given है और इसमें given है time taken कितना लिया time time लिया इसने 3 hours कितना लिया बच्चो 3 hours time लिया और एक formula आपको पता है formula क्या है formula यह है कि speed is equal to देखे formula होता है speed is equal to distance upon time distance upon time होता है तो हमें क्या चाहिए distance चाहिए तो इसके नीचे आप one मालो और कर तो क्रॉस मुल्टिप्लाई तो time को ले जाओ this speed के स्थ प्लेस पे और यह डिस्टेंस ही ना तो distance क्या हो जाएगा distance is equal to speed into time तो अगर हम यहां यहां देखें speed हमारे कितना है तो speed हमारे यहां पर given है 320 और time कितना है 3 hour तो यह जो distance आएगा किस में आएगा बच्चो मीटर में find करना तो चलो आप यहां देखो हमें पता है मैं तोड़ा सब्सक्राइब कर दो तो यहां पर हम हो जाएगा 960 km is equal to 960 into 1000 मीटर तो यह कितना आ गया 960 000 मीटर इट मेंस वह कितना distance कवर किया 960,000 मीटर उसने distance कवर कर लिया तो बच्चो यह रहा आपका answer तो आई होप कोशन आपको बिल्कुल समझ में आया होगा तो बच्चो अगर वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से चैनल को लाइक शेयर और सस्क्राइब कर लेना चले मिलते हैं नेस कोशन में